हाय एवरीवन, इस पार्ट के अंदर हम लोग Next.js के कुछ इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं और एक बार के लिए आपको लग सकता है कि ये क्वेश्चंस काफी बेसिक, इजी आंसर वाले और शॉर्ट हैं, बट ट्रस्ट मी, अगर आप इनमें से किसी का आंसर इंटरव्यू में प्रॉपरली नहीं करते हो तो इंटरव्यू लेने वाले को ये लगेगा कि आपको Next.js के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है, आपको बेसिक भी क्लियर नहीं है। तो आपको ये वाले क्वेश्चंस अच्छे से देखने हैं और उनका आंसर भी अच्छे से करना है इंटरव्यूज के अंदर। एक एक करके देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चन। और अच्छा, इसके बाद में कुछ और थोड़े से एडवांस क्वेश्चन भी आएंगे जो भी सिमिलरली इंपॉर्टेंट होंगे, जैसे कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं कि हम लोगों को Next.js क्यों यूज करनी चाहिए, React js डायरेक्टली यूज क्यों नहीं कर लेते। देखो, पहली चीज, ये React js का ही फ्रेमवर्क है, तो ऑब्वियसली इसके अंदर React js से ज्यादा फीचर्स मिलेंगे। ऑलराइट, कौन से कौन से फीचर्स होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे हम लोग बैकएंड का कोड भी कर सकते हैं। अगर आप लोग नॉर्मली React js से एक डायरेक्टली एप्लीकेशन बनाते हो तो वहां पे आप लोग ओनली फ्रंट एंड का कोड कर पाते हो, बट Next.js के अंदर फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों का कोड लिख सकते हो। यहाँ पे आप लोग सर्वर साइड रेंडरिंग भी कर सकते हो, जिसकी हेल्प से आपके एप्लीकेशन की एसईओ भी बेटर हो पाएगी। तो ये तीन चार रीजन आप दे सकते हो। सेकंड क्वेश्चन, क्या Next.js एक फ्रंट एंड फ्रेमवर्क है? जी नहीं, ये एक फुल स्टैक फ्रेमवर्क है। इसके अंदर आप लोग फ्रंट एंड का कोड भी लिख सकते हो, बैक एंड का कोड भी लिख सकते हो। यहाँ पे एपीआईज वगैरह अच्छे से बना सकते हो और फ्रंट एंड वाली साइड के अंदर, बिकॉज इसके अंदर फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों होता है, तो इसके अंदर बैक एंड के अंदर एपीआई बनाओ और फ्रंट एंड में उनको इंटीग्रेट कर सकते हो। सो ये एक अच्छा खासा फुल स्टैक फ्रेमवर्क है। Next चीज, क्या हम लोग यहाँ पे डेटाबेस की कनेक्टिविटी कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। कोई भी ऐसा डेटाबेस जो आप लोग Node.js के साथ कनेक्ट कर सकते हो, वो आप लोग Next.js के साथ भी कनेक्ट कर सकते हो, चाहे Mongodb हो, चाहे MySQL हो, SQL Server हो, Oracle हो, हर किसी की आप कनेक्टिविटी अच्छे से कर सकते हो। Next क्वेश्चन, सर्वर कंपोनेंट क्या होते हैं? देखो, एक ऐसा कंपोनेंट जो आपका सर्वर साइड में एग्जीक्यूट होता है। हमें पता है कि हमारे पास दो टाइप की साइड होती है जब भी हम लोग कोई एप्लीकेशन बनाते हैं, एक क्लाइंट साइड, एक सर्वर साइड। क्लाइंट साइड जो आपका सिस्टम है जिसके अंदर आपकी वेबसाइट ओपन होगी, राइट, और सर्वर वो होता है जहां पे आपकी एप्लीकेशन का कोड स्टोर होता है, ठीक है। तो जो सर्वर कंपोनेंट होते हैं ना, उनका कोड सर्वर साइड पे ही एग्जीक्यूट होके आता है, ठीक है। और जब आप उस पेज, पेज को एक्सेस करने की कोशिश करोगे तो ब्राउजर को डायरेक्टली एचटीएमएल मिलेगा, ऐसा नहीं है कि वो एचटीएमएल को कन्वर्ट करेगा कोड में से, ठीक है। तो आपको उसका प्रॉपरली यूआई मिलता है और इससे क्या होता है, आपकी एप्लीकेशन फास्ट भी होती है और उसकी एसईओ भी बेटर हो पाती है। अब Next चीज, क्लाइंट कंपोनेंट क्या होता है? जैसे कि सर्वर कंपोनेंट हमारा सर्वर साइड के अंदर एग्जीक्यूट होता है, उसी तरीके से क्लाइंट कंपोनेंट का क्या होगा, डायरेक्टली कोड उठ के आ जाएगा आपके ब्राउजर के ऊपर और वहां पे कोड एग्जीक्यूट होगा क्लाइंट साइड के ऊपर। अब क्लाइंट साइड मींस आपका ब्राउजर, जो आपके सिस्टम का ब्राउजर होता है, अपने सिस्टम को भी क्लाइंट बोल सकते हो, बिकॉज ये कंप्लीट क्लाइंट हो गया जहां पे आप कोड एक्सेस करते हो, ठीक है। तो कोड डायरेक्टली उठ के आएगा वहां पे Next.js का और यहाँ पे एग्जीक्यूट होके वो आपको यूआई के अंदर कन्वर्ट होके दिखेगा। और सर्वर के अंदर क्या होता है, आपका पहले से ही यूआई बन के आता है सर्वर से ही। ऑल राइट, अच्छा अगर हम लोग कुछ बात करें फीचर्स की कि क्या क्या फीचर्स हैं Next.js के अंदर जो कि React JS के अंदर नहीं है। बहुत सारे फीचर्स हैं, बट मैं यहाँ पे कुछ मेजर फीचर्स बता रहा हूँ, जैसे कि राउटिंग, ये React JS के अंदर नहीं मिलता, आपको अलग से पैकेज इंस्टॉल करना पड़ता है, Next.js के अंदर होता है। मिडलवेयर नहीं मिलता नेक्स्ट React JS के अंदर, ये Next.js के अंदर मिलता है। सर्वर कंपोनेंट नहीं मिलते इसके अंदर, इमेज ऑप्टिमाइज नहीं कर सकते यहाँ पे आप React JS के अंदर, जो कि Next.js के अंदर कर सकते हो। फॉन्ट ऑप्टिमाइजेशन आप Next.js में कर सकते हो, React JS में नहीं कर सकते। और बैकएंड वाला पूरा काम, डेटाबेस की कनेक्टिविटी, एपीआईज वगैरह, ये आप Next.js के अंदर तो कर सकते हो, React JS के अंदर नहीं कर सकते हो, ठीक है। अगर आपसे कोई ये पूछे कि Next.js के अंदर किस टाइप की राउटिंग यूज होती है, तो आप बोलोगे फाइल सिस्टम बेस्ड या फिर फाइल बेस्ड भी बोल सकते हो, बट फाइल सिस्टम बेस्ड एक प्रॉपर आंसर रहेगा, बिकॉज यहाँ पे हम लोग हर एक राउट के लिए, हर एक अलग से पेज बनाने के लिए एक फोल्डर और एक फाइल बनाते हैं। Next.js 13 से पहले हमें डायरेक्टली एक फाइल बनानी पड़ती थी, बट Next.js 13 के बाद आपको पहले एक फोल्डर बनाना पड़ेगा, उसके अंदर एक फाइल बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो इसके अंदर अगर आपसे कोई पूछे तो को, कौन सी किस टाइप की राउटिंग यूज होती है, आप बोलोगे फाइल सिस्टम बेस्ड, ठीक है। अच्छा, अब आता है कि हम लोगों को कहाँ Next.js यूज करनी चाहिए, कहाँ React JS यूज करनी चाहिए। वैसे तो आप डायरेक्टली React JS के अंदर भी कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन बना सकते हो, बट अब ना React JS की ऑफिशियल वेबसाइट ही ये बोलती है कि जहां पे आपको आ, एक बड़ी एप्लीकेशन बनानी हो, बहुत कॉम्प्लिकेशन कॉम्प्लिकेटेड एप्लीकेशन बनानी हो, कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन बनानी हो, वहां पे आप लोग यूज करो Next.js। आपको एक दो पेज बनाना है, सिंपल एप्लीकेशन बनानी है, तो आप लोग React JS के अंदर एप्लीकेशन बना सकते हो। अच्छा, क्या हम लोग Next.js के साथ में रिडक्स यूज कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इवन मोस्टली जो Next.js के पैकेज होते हैं ना, वो React JS के पैकेज होते हैं, वो Next.js के अंदर काम करते ही करते हैं, ठीक है, मोस्टली एक दो पैकेज को छोड़ के। अच्छा, डिफॉल्ट कंपोनेंट क्या होता है? देखो दो टाइप के कंपोनेंट होते हैं, एक सर्वर एक क्लाइंट कंपोनेंट। ये हम लोग कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन के अंदर देख पा रहे हैं। डिफॉल्ट टाइप, अगर आप उसका टाइप डिक्लेयर नहीं करोगे तो जो डिफॉल्ट टाइप होता है वो सर्वर कंपोनेंट ही बनता है Next.js के अंदर। अच्छा, एक क्लाइंट कंपोनेंट कैसे बना सकते हैं? आपको यूज क्लाइंट डायरेक्टिव यूज करना पड़ेगा टॉप पे। जैसे कि आप ये कोड लिख रहे हो एक फाइल के अंदर, तो सबसे पहले फर्स्ट लाइन के ऊपर आपको यूज क्लाइंट लिखना पड़ेगा। अगर आपने इसको सेकंड लाइन के ऊपर लिखा ना तो एरर आएगा, तो आप आ, वो कंपोनेंट यूज नहीं कर पाओगे, ठीक है, उसमें एरर मिल जाएगा। ये लाइन आपको टॉप के ऊपर ही रखनी पड़ेगी हमेशा, अगर आपको एक कंपोनेंट को क्लाइंट कंपोनेंट बनाना है तो, ठीक है। अच्छा, क्या हम लोग सर्वर कंपोनेंट के अंदर इवेंट्स यूज कर सकते हैं, जैसे कि on click, on change, mouse event वगैरह यूज कर सकते हैं? जी नहीं। अगर आपको कोई भी इवेंट यूज करना है तो वो आपको क्लाइंट साइड कंपोनेंट के अंदर यूज करना पड़ेगा। पहले कंपोनेंट को यूज़ क्लाइंट डायरेक्टिव यूज़ करके क्लाइंट कंपोनेंट बनाओ और फिर आप उसमें इवेंट यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट अच्छा मिडलवेयर क्या होता है? देखो मिडलवेयर ना हम लोग एक कोड लिखते हैं जो कि आपकी रिक्वेस्ट कंप्लीट होने से पहले एग्जीक्यूट हो जाता है। जो भी आपको कोड अपने आप एग्जीक्यूट कर, मान लो एक पेज आप एक्सेस कर रहे हो जिसका है प्रोफ़ाइल पेज, बट अगर आप लॉगिन नहीं हो, ठीक है, तो उस केस के अंदर क्या होगा, पहले आपका पेज लोड होने से पहले, रिक्वेस्ट कंप्लीट होने से पहले ही मिडलवेयर चेक कर लेगा कि ये यूजर लॉगिन है कि नहीं है, ऑथेंटिक यूजर है कि नहीं है, और आपको लॉगिन वाले पेज के ऊपर दे देगा अगर आप लॉग्ड इन नहीं हो तो, और लॉग्ड इन हो तो आपको उसी पेज के ऊपर रखेगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने कंडीशनल रीडायरेक्ट रिडायरेक्शन इस एग्जाम्पल के लिए रखा हुआ है। और बेसिक आपको बताना तो आप कह सकते हो कि कोई भी रिक्वेस्ट को कंप्लीट करने से पहले हम लोग ऐसा कोड लिखना चाहते हैं कि जो कंडीशन चेक करे एग्जीक्यूट हो, तो उसको हम लोग मिडलवेयर बोलते हैं। इसकी एक अलग से फाइल भी बनती है। इन्वायरमेंट वेरिएबल क्या होते हैं और क्या यूज करते हैं, डॉट ई एन वी फाइल के अंदर हम लोग इन्वायरमेंट वेरिएबल्स रखते हैं और इसके अंदर हम लोग सेंसिटिव डाटा जो सिक्योर रखना होता है ना उस डाटा को पुट करते हैं, जैसे कि डेटाबेस का नाम हो गया, पासवर्ड हो गया, फिर एडमिन की कुछ डिटेल्स हो गई, ऐसी चीजें रखते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, एक और क्वेश्चन जो कि लास्ट है, सर्वर कंपोनेंट एसईओ को बेटर तरीके से कैसे कर पाते हैं? थोड़ा सा मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, बट बहुत बार पूछा जाता है एक क्वेश्चन। देखो क्या होता है, जब हमारा क्लाइंट कंपोनेंट होता है तो हमारे पास पहले कोड आता है, ब्राउजर के ऊपर आके एग्जीक्यूट होता है, राइट। सर्वर कंपोनेंट के अंदर हमारा कोड सर्वर पे ही एग्जीक्यूट होता है और पूरा का पूरा पेज, क्या उसमें टाइटल है, क्या उसमें कीवर्ड है, सब कुछ हमें क्लाइंट सर्वर साइड पे पता चल जाता है, ठीक है, एग्जीक्यूट हो जाता है। तो सर्च इंजन की जब बोट आती है ना, वो चेक करता है, इंडेक्सिंग करता है एसईओ के लिए, तो वो क्लाइंट कंपोनेंट के अंदर चेक नहीं कर पाता ब्राउजर लोड होने के बाद में, ब्राउजर के लोड होने से पहले चेक कर पाता है। तो इसीलिए जो उसको सर्वर से एग्जीक्यूट होकर मिलेगा, अगर वहां पे टाइटल वगैरह, डिस्क्रिप्शन, कीवर्ड्स वगैरह प्रॉपरली मिलेंगे तो अच्छे से एसईओ कर पाता है। इसीलिए हमारे जो सर्वर कंपोनेंट होते हैं वो एसईओ के लिए बेटर माने जाते हैं। ऑलराइट, सो ये पंद्रह क्वेश्चन थे। कुछ डाउट है, कुछ क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बिकॉज इससे आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, बट मुझे बहुत फर्क पड़ेगा। जितने सब्सक्राइबर होंगे, लाइक्स ज़्यादा होंगे, कमेंट्स आएंगे, उतनी ही ज़्यादा वीडियो और लोगों तक पहुंचेगी, right. Thank you so much for watching this video.